आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आगरा के साथ देश में लगातार कोरोना संक्रमण की संख्या में कमी हो रही है। तीसरी लहर समाप्ति की ओर है, लेकिन उन लोगों को भी ध्यान रखना होगा जो कोविड 19 के नियमों का पालन नहीं करते हैं।
आगरा में नहीं, पूरे देश में जो कोरोना की जो तीसरी लहर आई हुई थी, अब धीरे धीरे समाप्ति की तरफ है। अब लगातार केसों में लगातार गिरावट आ रही है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना ख़त्म हो गया है, क्योंकि लगातार हमने देखा है कि पिछले तीन साल से हम कोविड काल में ही जी रहे। हमने पहली लहर देखी, दूसरी तो बहुत ही भयानक थी, उसमें काफ़ी लोगों ने अपनों को खोया है और आगे ऐसी स्थिति कभी ना पैदा हो उसके लिए हमें जागरूक रहना पड़ेगा, क्योंकि जितना इसके प्रति हम लोग जागरूक होंगे उतना ही इस बीमारी से हम लड़ पाएंगे। हम आगरा कॉलेज के मैदान में हमारे साथ कुछ छात्र हैं, उनसे हम बात करेंगे कि वो इस इसके बारे में क्या समझते हैं, कि वैक्सीन के बारे में क्या समझते हैं, मास्क के बारे में क्या समझते हैं, उनसे बात करेंगे। अच्छा, ये बताइए, कोरोना कोरोना की तीसरी लहर समाप्ति की तरफ है, आप उसके प्रति मतलब क्या समझते हैं, क्या जानते हैं कोरोना के बारे में?
कोरोना जो कि दो साल पहले ऑलमोस्ट ये शुरू हुआ था ये पैंडमिक, जो कि एक बहुत ही एक लाइफ चेंजिंग सिनेरियो था सबके लिए, चाहे कोई भी हो, पूरे विश्व में ही। आ, इसके जो परिणाम थे वो भी बहुत भयानक थे, काफ़ी मतलब डेथ्स वगैरह जो मतलब आज तक कभी कहते हैं ना कि एक सौ साल तक याद रहने वाली जो एक चीज़ होती है वो कुछ ऐसा था कि हमें आगे तक भी ये याद रहेगा। कोरोना से जो ये विपद, जो आपत्ति काल जो ये पूरा रहा, उससे ये है कि आ, जो हमें प्रिकॉशंस लेने चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मास्किंग इंपॉर्टेंट है, वैक्सीनेशन कुछ लोग जैसे हम हम लोगों ने करवाया है, लेकिन हमारे साथ में कुछ फ्रेंड्स हैं जो मना कर रहे हैं। रीज़न है र्यूमर्स, र्यूमर्स आते रहते हैं, व्हाट्सएप फॉरवर्ड्स, रॉन्ग नॉलेज जो है वो ज़्यादा खतरनाक होती है नो नॉलेज से। सो, गलत जानकारी की वजह से जो वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं, मेरा बस उनसे यही आग्रह है कि वो वैक्सीन लगवाएं और औरों को भी जागरूक करें। हम लोग
बिल्कुल सही कारण है कि बिल्कुल हमें जानकार रहना बहुत ज़्यादा सतर्क रहना सबसे बड़ा बात है जो। अच्छा, आप बताइए, आपने वैक्सीन लगवाई क्या अभी तक?
या I am vaccinated.
अच्छा, मतलब वैक्सीन लगा कैसा महसूस कर रहे हैं? जैसे कि आप देख रहे थे कि वैक्सीन लगवाते हैं लोग, लोगों को बड़ी समस्याएं रहती हैं, तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं ये बताएं।
हाँ, वो वैक्सीन लगवाने के बाद एक दो दिन थोड़ा दिक्कत होती है, बट उसके बाद तुम हेल्दी फील करते हो, मतलब कोई ऐसा दिक्कत नहीं होती है। तुम मतलब कि ऐसी कोई परेशानी नहीं है। लोग कहते हैं कि मर जाते हैं, वो होता है कि काफ़ी ज़्यादा वो दिक्कत फेस करते हैं, वो कुछ ज़्यादा फेस दिक्कत की बात नहीं है, एक दो दिन की प्रॉब्लम रहती है।
ठीक है। अच्छा, आप मतलब आपने मास्क लगा रखा है, अच्छा है बहुत। आप एक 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 मैसेज दे रहे हैं कि आप लोगों को मास्क लगाना चाहिए। अच्छा, ये बताइए, मतलब क्या समझते हैं तीसरी लहर समाप्ति की तरफ है तो अब?
हम ये समझते हैं सर कि जो हम मास्क वगैरह लगाते हैं कोरोना काल में, ये मतलब सभी बंदों को लगाने चाहिए। कॉलेज के लड़कों को मतलब जो भी आगे वाहन वाहन चला रहे हैं सभी को लगाना चाहिए प्रदूषण की वजह से। मास्क मतलब लगाते रहना चाहिए और ये अपना हाथ वाथ जो धोते हैं ना तो मतलब धोते रहना चाहिए अपना दोनों तीनों टाइम। बस कोरोना काल में अब यही समझा सकते हैं और ज़्यादातर कुछ नहीं।
मतलब कोरोना काल में हर किसी ने मतलब मुसीबतें झेली। अब छात्र हैं, छात्रों ने भी झेली हैं क्योंकि ऑफलाइन क्लासें बंद हो गई थी, ऑनलाइन क्लासें चल रही थी, सब कुछ समझ में आता था, कुछ नहीं समझ में। तो आपने कैसे इस काल को मतलब झेला है?
जी ऑनलाइन क्लासेस के बेसिस पे और कंपटीशन लेवल के लिए भी ऑनलाइन क्लासेस इस्तेमाल की थी, क्योंकि कोरोना की वजह से आप देख सकते हैं कि अमेरिका, इटली और सब बहुत से देश थे जिनकी हालत बद से बदतर बदतर हो चुकी थी। हमारे इंडिया पे हमें गर्व है क्योंकि हमारे इंडिया ने इसे बहुत अच्छे तरीके से संभाला है, क्योंकि लॉकडाउन लगाना पड़ा एक वजह थी, लेकिन लॉकडाउन के बावजूद भी हमारे देश ने इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से संभाला।
नहीं, बिल्कुल उन्होंने सही कहा कि हमें देश पर गर्व होना चाहिए। जिस जिस तरह के सरकार ने हमारे कदम उठाए बहुत अच्छे थे। अगर हम अमेरिका की बात करें, अमेरिका मतलब स्वास्थ्य क्षेत्र में सबसे नंबर वन कंट्री माना जाता है, पर आज डेट में वहाँ पर जो तीसरी लहर है वहाँ पर बेड अवेलेबल नहीं है, तो कहीं ना कहीं लापरवाही है वहाँ पर।
जी बिल्कुल लापरवाही है सर, क्योंकि इंडिया ने अपनी तरक्की किया क्योंकि सर इंडिया ने पूरी प्रिकॉशन दी है सरकार ने सर, और सबने फॉलो भी किए हैं सर, और सबने प्रिकॉशन लिए हैं तो अच्छा ही है सर प्रिकॉशन ले सब, तो कोई बीमारी को ना फैलने दें।
अच्छा, आपने वैक्सीन लगवाई क्या अभी तक?
Yes sir yes sir.
तो तो आपके परिवार में कितने लोगों ने वैक्सीन लगवाई और मतलब क्या कोई डर लगा, मतलब किसी की कुछ हादसा हुआ किसी के साथ वैक्सीन लगवाने के बाद?
नो सर, मेरा मानना है कि सर वैक्सीन लगवाने से कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है और मेरे घर में सभी ने वैक्सीन लगवा चुके हैं और मेरा यही कहना है कि सब लोग वैक्सीन लगवाएँ, ये अपनी सेफ्टी के लिए है और मास्क भी ज़रूर लगाएँ क्योंकि मास्क से सर कोरोना से तो बचत हो ही रही है, बच रहे हैं। और।
अच्छा मैम ये बताएँ, मतलब आप सतर्क रहेंगे, सावधान रहेंगे तो आपसे उसके फ़ायदा ही होगा कि नुकसान होगा?
फ़ायदा होगा, बिल्कुल फ़ायदा होगा, क्योंकि भाई हम अपने लिए सेफ्टी करेंगे तो इससे हमारा ही वो है फ़ायदा है, क्योंकि कोरोना एक विकराल रूप ले चुका है और अभी इससे बचने के लिए मास्क, हैंड वॉश करना चाहिए, मास्क लगाना चाहिए, क्योंकि कोरोना बहुत ज़्यादा हाँ फैल रहा है। इससे जो है ना बिज़नेस को बहुत लॉस हुआ है, स्टडी को बहुत लॉस हुआ है। हमें इससे बचने के लिए प्रॉपर मास्क लगाना चाहिए, दो गज की दूरी ज़रूरी है और हैंड वॉश करनी करना चाहिए, हाइजीन इन चीज़ों से बचना चाहिए।
अच्छा आप बताएँ, आपने वैक्सीन लगवाई क्या अभी तक, ये बताएँ आप?
मैंने वैक्सीन लगवा ली है, दोनों डोज़ मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। और का
अच्छा, कोई समस्या हुई मतलब युवाओं को खासकर मतलब समस्या थी शुरुआत में जब वैक्सीन लग रही थी कि कि हम लगवाएंगे तो हमें ये दिक्कत हो जाएगी, हमें बुखार बहुत ज़्यादा आएगा, को हमें कोविड हो जाएगा।
स्टार्टिंग में फ़ीवर का बहुत था कि फ़ीवर आएगा काफ़ी दिन का, बट ऐसा कुछ नहीं था, बस एक टाइम फ़ीवर आता वो सबको नहीं किसी किसी को।
हाँ, जिनकी इम्यूनिटी सिस्टम में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। और कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है स्टूडेंट्स को, because सबसे पहले कुछ भी होता है कॉलेज स्कूल ये सारी चीज़ें बंद की जाती हैं और बाकी सारी चीज़ें जैसे मॉल वगैरह ये सारी चीज़ें इतनी बंद नहीं होती, इन पर उतने रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाए जाते, बट जो स्कूल कॉलेज होती है इन पर सबसे ज़्यादा लगाए जाते हैं। तो
छात्रों ने बिल्कुल सही कहा, आगरा कॉलेज के छात्र बहुत ही समझदार हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि अगर कोविड से बचना है तो कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन ज़रूर करना होगा, चाहे वो मास्क हो, सैनिटाइज़र हो, चाहे सोशल डिस्टेंसिंग हो, चाहे वैक्सीनेशन हो, हर चीज़ को उन्होंने पूरी तरह से फॉलो किया है। तभी आगरा कॉलेज के में संक्रमण की संख्या काफ़ी कम देखने को मिली। कैमरामैन अनूप बघेल के साथ लक्ष्मी राज सिंह, Sea News Agra.